Hello guys, welcome back to Mister Smart Technical. अगर आप एक credit card यूजर है और अभी तक आपको ये नहीं पता है कि credit card की लिमिट से हमें कितना परसेंट यूज़ करना चाहिए, तो आप भी मेरी तरह अगर credit card की पूरी लिमिट को यूज़ करते हो तो आपको बहुत बड़ा नुकसान होने वाला है, क्योंकि इसी वजह से हमारे क्रेडिट स्कोर पर भी बुरा इफेक्ट पड़ता है, साथ में बैंक की तरफ से हमें कुछ चार्ज भी देने होते हैं। तो आपको कितना लिमिट यूज़ करना चाहिए, उसके क्या फ़ायदे होते हैं, क्या नुकसान होते हैं, तो वीडियो बड़ा इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो वीडियो को एंड तक देखोगे तभी आपको समझ में आएगा। तो इस वीडियो को बिल्कुल मिस मत करना, एंड तक देखना। और अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर देना, एंड चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर देना, ताकि जब भी वीडियो डालूं आपको नोटिफिकेशन मिल सके। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जान लेते हैं कि हमें अपने credit card की लिमिट का कितना परसेंट यूज़ करना चाहिए। अगर आपने कभी YouTube पे सर्च करके देखा है कि आप अपने credit card की लिमिट से कितना परसेंट यूज़ कर सकते हो, तो आपको शायद से कोई वीडियो मिलेगा ही नहीं। अगर वीडियो मिल भी जाएगा तो एक दो वीडियो मिलेंगे और उसमें भी आपको सही जानकारी नहीं मिलेगी, क्योंकि मैंने एक वीडियो देखा था उसमें एकदम गलत जानकारी दे रखी थी, कोई भी आपको प्रूफ के साथ नहीं बताया। मैं आपको लाइव यहाँ पे प्रूफ के साथ बताने वाला हूँ कि आपको अपने credit limit से कितना यहाँ पे यूज़ करना चाहिए और क्यों करना चाहिए, इसका फ़ायदा क्या होता है, नुकसान क्या हो सकता है, तो पूरा डिटेल के साथ बात करेंगे। तो बिल्कुल स्किप मत करना, एंड तक ज़रूर से देख लेना। सो गाइज, इसके लिए मैंने Cred app को ओपन कर लिया है, क्योंकि Cred app एक credit card bill payment app है, साथ में अपने credit card को यहाँ पे मैनेज भी कर सकते हो। और इसमें क्रेडिट स्कोर भी दिखाता है, जिसमें पूरा डिटेल के साथ दिखाता है किस वजह से आपका क्रेडिट स्कोर हाई है और किस वजह से आपका क्रेडिट स्कोर लो है। तो पूरा हम यहाँ पे डिटेल के साथ देखेंगे। साथ ही इसमें यह भी दिखाता है कि आप अपने credit card का कितना लिमिट यूज़ करते हो, उसका क्या इफेक्ट पड़ा है। तो सब कुछ यहाँ पे डिटेल के साथ बताया है। तो आपको कहाँ पर देखना है, आप भी अपने credit card का यहाँ पे देख सकते हो। तो हम भी यहाँ पे देख लेते हैं कि हम अपने credit card को कितना परसेंट यहाँ पे यूज़ किया है और इसका हमारे credit card पे क्या इफेक्ट पड़ा है। तो आपको यहाँ पे कार्ड के ऑप्शन पे आना है। जैसे आप कार्ड के ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो लास्ट में आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा मैनेज का, तो मैनेज पे क्लिक करोगे। तो जैसे आप मैनेज पे क्लिक करोगे तो ऊपर ही ऊपर ऑप्शन है क्रेडिट स्कैन का, तो इस पर क्लिक करना है। तो जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो आपको कुछ यहाँ पे ऑप्शन देखने को मिलेंगे, जिसमें यहाँ पे Cred app है, इसकी तरफ से आपको स्कोर दे रखे हैं, क्रेडिट स्कैन स्कोर, जिसमें यहाँ पे ए प्लस दिखा रखा है रीपेमेंट स्कोर। तो मैंने यहाँ पे टाइम पे रीपेमेंट किया है, जो कि credit card का जितना मैंने यहाँ पे यूज किया उसका टाइम पे पेमेंट किया है, तो मेरे को यहाँ पे ए प्लस मिल रखा है। और आप दो नंबर यहाँ पे देख सकते हो क्रेडिट यूटिलाइजेशन हेल्थ है, जो कि मैं इसको यूज करता हूँ, कितना लिमिट यूज करता हूँ वो यहाँ पे दिखा रखा है, जो कि सी दिखा रखा है। और यहाँ पे रीपेमेंट स्कोर देख सकते हो ए प्लस, तो ए और सी में यहाँ पे कितना फर्क है, जो कि यहाँ पे कितना गिर चुका है। तो सी पे क्लिक करके भी मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ, जो क्रेडिट यूटिलाइजेशन हेल्थ है इस पर क्लिक करके दिखा देता हूँ इसको पूरा डिटेल के साथ। यहाँ पे दिखा रखा है credit utilization health, low credit utilization indicates responsible use of credit given and higher likelihood Of timely repayment, keep this under twenty percent to optimize your credit score. यहाँ पे साफ साफ लिखा है कि आप यहाँ से बहुत ज़्यादा यूज़ कर रहे हो, आप यहाँ पे बीस परसेंट के अंडर ही आपको यूज़ करना चाहिए, जिससे आपका क्रेडिट स्कोर भी अच्छा हो। नीचे यहाँ पे एनालिसिस दिखा रखा है कि कब से कब तक यहाँ पे हमारे credit card को यहाँ पे चेक किया गया है, जिसमें हमने यहाँ पे ये गलती कर रखी है। तो नवंबर दो हज़ार बीस से लेकर जून दो हज़ार इक्कीस का यहाँ पे दिखा रखा है। और नीचे यहाँ पे एक नोटिफिकेशन भी दिखा रखा है नीड अटेंशन। तो हमने यहाँ पे अगर ये ध्यान नहीं दिया तो हमें बैंक की तरफ से चार्ज भी लग सकता है और हमारा क्रेडिट स्कोर भी गिर सकता है। नीचे यहाँ पे दिखा रखा है you are consistently utilizing more than twenty percent of your credit limit, we recommended you to contact your bank and request for a credit limit increase. क्योंकि मेरे credit card का जो लिमिट है वो तेरह हज़ार पाँच सौ है, जो कि समथिंग मैं यहाँ पे दस हज़ार के समथिंग इसे यूज़ कर लेता हूँ। तो यहाँ पे ज़्यादा यूज़ कर लेता हूँ, जहाँ पे इन्होंने बता रखा है कि ट्वेंटी परसेंट के समथिंग यूज़ करना चाहिए। और नीचे यहाँ पे दिखा रखा है you crossed your credit limit more than one time, this attract bank charge and also affect your credit score. अगर मैंने ऐसा एक बार और कर दिया तो मेरे को यहाँ पे बैंक की तरफ से चार्ज भी लग जाएंगे, साथ ही मेरा क्रेडिट स्कोर भी यहाँ पे ख़राब होगा। तो आपको ध्यान रखना है कि आपको इतना ही यहाँ पे यूज़ करना है। और मैं आपको बता देता हूँ आप तीस या चालीस परसेंट के समथिंग यूज़ कर सकते हो। अगर आपका लिमिट ज़्यादा है तो आप यहाँ आसानी से तीस या चालीस परसेंट यूज़ कर सकते हो, क्योंकि यहाँ पे कोई चार्ज नहीं देना होता है। यहाँ पे बीस परसेंट इसलिए बता रहा है, मेरा लिमिट यहाँ पे बहुत कम है और मैं समथिंग इसे दस हज़ार के समथिंग यूज़ कर लेता हूँ। और अगर आपके पास credit card और आप अभी तक Cred app को यूज़ नहीं करते तो आपको Cred app को यूज़ करना चाहिए, क्योंकि इसमें आपको credit card के बारे में सारा कुछ यहाँ पे दिखा दिया जाता है और आपके क्रेडिट स्कोर के बारे में भी दिखा दिया जाता है, किस वजह से आपका क्रेडिट स्कोर डाउन है, किस वजह से आपका क्रेडिट स्कोर हाई है, तो आपको उसको ध्यान में रखना है। अब जैसे मैंने यहाँ पे देख लिया कि मैं एक बार और गलती करूँगा तो मेरे को बैंक की तरफ से चार्ज लग सकता है, तो आप भी यहाँ पे देखोगे अगर आप भी ये गलती कर रहे हो तो आपको ध्यान दे लेना है। तो आगे से मैं भी यहाँ पे बीस तीस परसेंट के समथिंग ही यूज़ करूँगा, तो आपको ध्यान देना, अगर आप ज़्यादा यूज़ कर रहे हो तो आप भी थोड़ा यहाँ पे लिमिट रखो और आप भी यहाँ पे बीस तीस परसेंट समथिंग ही यहाँ पे यूज़ करो। एक जगह मैं आपको और दिखा देता हूँ जिसमें इसी के बारे में बताया है, तो वापस बैक आते हैं। नीचे यहाँ पे आप देख सकते हो मनी का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करते हैं, फिर क्रेडिट स्कोर का ऑप्शन है, तो इस पर जैसे क्लिक करेंगे व्यू रिपोर्ट पे क्लिक करेंगे, फिर यहाँ पे भी दिखा रखा है जैसे अब यहाँ पे आप देख सकते हो क्रेडिट यूटिलाइजेशन दिखा रखा है, तो जैसे इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पे दिखा दिया 42.13% मैंने यहाँ पे यूज़ कर रखा है, जो कि मैं अपने credit card का लिमिट है समथिंग मैंने 42.13% यहाँ पे यूज़ किया है। और इसका हाई इंपैक्ट पड़ा है गुड, तो यहाँ पे ज़्यादा इंपैक्ट भी अच्छा नहीं पड़ा है, गुड ही दिखा रखा है। और टोटल यूटिलाइजेशन क्रेडिट दिखा रखा है छप्पन सौ अट्ठासी टोटल लिमिट यहाँ पे दिखा रखा है। और आईसीआईसीआई बैंक का मेरे पास credit card है तो उसका दिखा रखा है नीचे, इसमें भी आप देख सकते हो तीस परसेंट यहाँ पे दिखा रखा है कि आपको तीस परसेंट से ज़्यादा यहाँ पे यूज़ नहीं करना चाहिए, जो भी आपको लिमिट मिल रखी है उसका तीस परसेंट ही समथिंग यहाँ पे यूज़ करना चाहिए। तो देखा आपने, हम ऐसे ही अपने credit card को अगर यूज़ करते हैं तो हमारे लिए कितना नुकसानदायक है, हमारा क्रेडिट स्कोर भी यहाँ पे इंक्रीज नहीं होता है और बैंक की तरफ से हमें चार्ज भी देने पड़ सकते हैं। तो अगर आप एक credit card यूज़र है, Cred app को यूज़ नहीं करते तो यूज़ कर सकते हो, अच्छा ऐप है, इसमें पूरा डिटेल के साथ बताया जाता है और लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अगर वहाँ से इंस्टॉल करते हो अपना credit card ऐड करके मिनिमम सौ रुपये का पेमेंट करते हो तो आपको पाँच सौ रुपये का कैशबैक यहाँ पे तुरंत मिल जाएगा। और यहाँ पे आप तीस चालीस परसेंट आराम से यूज़ कर सकते हो। तो अगर आप इतना यूज़ करते हो तो ज़्यादा कुछ यहाँ पे फ़र्क नहीं पड़ता है, बट एकदम आप यहाँ पे क्रेडिट स्कोर के लिए सीरियस हो तो आप तीस परसेंट के समथिंग आपको यूज़ करना है। तो जितना भी अगर आपको लिमिट मिल रखा है उसका तीस परसेंट के समथिंग आपको यहाँ पे यूज़ करना है।
और यूज़ करने को ज़्यादा भी कर सकते हो, बट आप रेगुलर ऐसा नहीं है कि हर महीने आप सत्तर अस्सी परसेंट लिमिट यूज़ कर दो। अगर एक महीने आपने अगर सत्तर अस्सी परसेंट लिमिट यूज़ भी कर दिया है तो नेक्स्ट महीने आप बीस तीस परसेंट यूज़ करो, तो इस प्रकार भी आप कवर कर सकते हो। ऐसा नहीं है कि आप हर महीने सत्तर अस्सी परसेंट लिमिट यूज़ करते रहो, इससे आपका credit card पर भी इफेक्ट पड़ेगा और आपको बैंक की तरफ से चार्ज भी देना पड़ सकता है। सो गाइज, मैंने आपको पूरा डिटेल के साथ बता दिया है कि आपको अपने credit card का कितना लिमिट यहाँ पे यूज करना चाहिए। साथ ही मैंने आपको प्रूफ भी दिखाया है, प्रूफ के साथ आपको यहाँ पे बताया है। तो उम्मीद करता हूँ आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को जरूर से लाइक करना। साथ ही में अगर आपको हमसे कुछ पूछना है, किसी टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो आप कमेंट कर सकते हो। और मैंने credit card के रिलेटेड बहुत सारे वीडियो बना रखे हैं, जैसे आपका बिल अगर माइनस में जनरेट हो जाता है तो क्या होता है, अगर आप credit card की लिमिट से ज़्यादा पेमेंट कर देते हैं तो क्या होता है, तो सब कुछ डिटेल के साथ बता रखा है। एक बार वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स को जरूर से चेक कर लेना, सभी वीडियोस के लिंक आपको वहां पे मिल जाएंगे। और अभी तक आपने Cred app को इंस्टॉल नहीं किया है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, वहां से इंस्टॉल करके आपको अपना credit card ऐड करके मिनिमम सौ रुपये का पेमेंट कर देना है, तो आपको पाँच सौ रुपये का कैशबैक भी मिल जाएगा। और इस प्रकार आप अपने credit card को यहाँ पे मैनेज कर सकते हो। अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन कॉल पे प्रेस कर देना ताकि जब भी वीडियो डालूँ आपको नोटिफिकेशन मिल सके। और अभी तक आपने हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया तो लिंक आपको चैनल के अबाउट मिल जाएगा, वहाँ से फॉलो कर सकते हो। Thank you for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।